Summer Game Fest के लेटेस्ट एवेंट में हमें जाने माने कंसोल और PlayStation के राइवर, Xbox के लिए डेडिकेटेड, Xbox मतलचा शोकेस देखने को मिला। दो खंटे के इस इवेंट में बहुत सारे नए गेम्स के गेमप्लेज रिवील किये गाए, ट्रेलर्स मिलें और अनॉस्मेंट भी देखने को मिली। इस वीडियो में हम वो 15 बड़े अपडेट्स की बात करेंगे जो हमें शोकेस में देखने को मिले। तो दो खंटे के शोकेस देखने की जगा, आज की इस वीडियो में हम आपको 15 बिगेस्ट अपडेट्स के बार में बताने वाला हूँ जो कि इस इवेंट में हमें देखने को मिला। और लेटेस्ट इवेंट में हमें इसके 15 मिनेट्स के वोक्त्रू को शोकेस किया गया, जिसके इंडर बहुत सारे माइंड बुरिंग फीचर्स रिवील के गए जिसे हर साइफाइ गेम लवर को सुनना चाहिए। इस उपन बर्ड डोल प्लेइंग गेम में हमारे पास 1000 प्लैनेट्स हैं एक्स्प्लोर करने को जिसमें हम रिसोर्सस को स्कैन और कलेक्ट कर सकते हैं। इस गेम के लिए इस गेम के लिए फॉर पीसी एंड एक्सबोक्स वैसे जब मैं लाइट इवेंट देख रहाता तो काफी लोग इसे थोड़ सा क्रिडिसाइज भी कर रहते हैं यह कहके कि यह फॉल आउट सेट इन स्पेस है या फिर नो मैंस काई की एक तरह इसे कॉपी है Minecraft के developer Mojang Studios ने अपने franchise के एक new title को reveal किया है Blackbird Interactive के साथ collaborate करके बनाए गए गेम का नाम दिया गया है Minecraft Legends और एक action strategy game होने वाला है एक्सपो में announcement trailer के अंदर graphics, gameplay और storyline का थोड़ा सा sneak peek मिला storyline की बात करें तो players का काम है अपने overworld को piglin invasion से protect करना और इसके लिए जरूरी है resources को collect करके साइज से utilize करना और effective strategy बनाना अपने enemies को repeat करने के लिए काफी सारे optional missions और quests हैं गेम में उसके बाद online campaign, co-op और competitive multiplayer game modes भी हैं ताकि players अपने friends के साथ भी enjoy कर सके Release date set की गही है sometime in 2023 for Xbox, PC, Nintendo Switch and Sony PlayStation जी हाँ ये mobile के लिए अभी तो नहीं है 2015 में आए जाने माने survival game, Ark Survival Evolved का sequel, Ark 2 को एक new cinematic thriller के साथ showcase किया गया ये original Ark की तरह ही open world होने जा रहा है, जिसमें हमें dinosaurs के बीच रहकर survive करना होगा बट इस बार एक new planet पर एक मिनियर तक चले इस trailer में कुछ खास रिवील नहीं किया गया except for wind diesel का character, San Diego जी हाँ, इस game में wind diesel खुद acting कर रहे हैं और वो San Diego का role निभा रहे हैं, जोकि dinosaur पर अपनी बेटी Mika के साथ गूम रहे हैं गेम को Unreal Engine 5 पर बनाया गया है और इसके environment और object quality काफी जात immersive लग रहा है गेम originally 2022 में release होने वाला था बढ़ अब 2023 में release किया जाएगा Microsoft का अभी तक का सबसे लंबा चलने वाला franchise Microsoft Flight Simulator इस साल November में अपनी 40th anniversary celebrate करेगा इसे यादगर बनाने के लिए इसके सबसे latest title में काफी updates लाय जा रहे हैं, classic airports को deduce किया जा रहे हैं उसके बाद काफी सारे historical aircraft, helicopters, gliders और एक airliner को भी अड़ किया जाएगा उनकी हुए players और Xbox Game Pass members के लिए बिल्कुल free हैं, इसे official site से download किया जा सकता है Riot Games ने Xbox के लिए एक बहुत बड़ा decision लिया है, publisher ने Xbox Game Pass owners के लिए अपने सारे well-known roasters को free to unlock कर दिया है All Champions in League of Legends, League of Legends Wild Rift and Agents in Valorant ये सारे अब बिना किसी additional cost के अबले बल होंगे Xbox Game Pass owners के लिए च्योंकि सही में बहुती जादा बड़ा update है, मतलब आप Valorant खेल रहोंगे और बहुत से तो नए agents आते हैं, चिनको आप नहीं खरीच सकते हैं बट अगर आप एक Xbox Game Pass बायर हो, तो उनको enjoy कर पाऊगे उसके साथ ही foundation set भी unlocked होगा in Legends of Trinity Terra and कुछ selected little legends and teamfight tactics PC या mobile titles, दोनों में ही players and bonuses को claim कर सकेंगे और भी चीजों को add किया जा सकता है, जो release date के पास आते आते ही पता चलेंगी चो शायद इस साल के end में या फिर early 2023 में set की गई है Racing Games में अपनी अलग पहचान बनाने वाले Xbox Game Studios का franchise For the Motorsport के new title का gameplay trailer और demo को release किया गया है इसमें हमें पुराने title से काफी कुछ improvement देखने को मिली है जिसमें physics including vehicle damage को और जादे realistic बनानी कोशिश की गई है tracks को overall किया जा रहा है with more accurate recreation और इस बार सारे tracks में weather और time change करने का option मिलेगा photo realistic graphics जिसमें Forza के अलगी level है उसे और next level पर ले जाने की त्यारी की जा रही है पिछले games की तरह इसमें title के आगे कोई number नहीं दिया गया बस simply Forza Motorsport ही कहा जा रहा है तो ऐसा माना जा रहा है कि ये reboot हो सकता है franchise का और release प्लैन की गई है spring 2023 में post-apocalyptic world में based action adventure game a plague till requiem का gameplay trailer event में reveal किया गया challenges बिलकुल पहले game की तरह लग रहे हैं जिसमें हमें जातर shell का इसमाल करते हुए enemy से deal करना है rats हमारे दोस्त भी हैं और दुश्मन भी जिनका जुन हमें और हमारे rivals दोनों के लिए fatal है graphics काफी solid है और action तो काफी enhance किया गया है boss characters और fights भी equally stunning लग रहे हैं इसे amesia और उसके भाई को फिर से मुश्किल होगा सामना करना पड़ेगा game की release date 2022 में set की गई है for xbox, playstation 5 and pc but एक पकी date अभी आनी बाकी है forza horizon 5 forza horizon franchise के latest title में hot wheels dlc को लाया जा रहा है announcement trailer में हमें दिखाये गया hot wheels trailer के design किये हुए कुछ unique cars अपने stun tracks पर perform करते हुए जो कहीं volcano से बच के निकल रहे हैं तो कभी उचे mountains के उपर से similar dlc package forza horizon 3 के लिए भी आया था जिससे काफी पसंद किया गया और इस new hot wheels dlc के लिए players काफी excited हैं जिसे इसी साल July 19 को release किया जाएगा upcoming online first person shooter overwatch 2 का new trailer को present किया गया ट्रेलर में final release date के साथ साथ इसके free to play होने की announcement भी की गई overwatch 1 की comparison में sequel में काफी बड़े changes आ रहे हैं इसमें included है combat style, characters और gameplay system उसके बाद इसमें पुराने 6v6 PvP system को हटा के 5v5 लाया जा रहा है player versus player और player versus enemy दोनों modes को release किया जाएगा लेकिन separately बट पहले PvP mode को release किया जाएगा on October 4, 2022 for PC and Xbox Elder Scrolls Online जो famous MMORPG game है उसके new update High Isle के cinematic trailer को event में reveal किया गया पैसे तो इसे PC के लिए 1 week पहले ही release कर दिया गया था बट consoles player को इस update को try करने के लिए June 21 तक wait करना होगा रुपीज 1800 के इस explosion में players को एक new location, size stress एर के पहले को introduce कराया जाएगा जहां magically power about human batons और उनके famous knights rule करते हैं New trailer में हम एक 3 banner war के फिर से शुरू होने का hint दिया गया है जो game के timeline में पहले हो चुकी है और काफ़ devastating भी था Interestingly ये new expansion 30 hours का gameplay ला रहा है जिसमें बहुत सारे primary missions और side quests भडे हुए है Sea Explodation पर based action adventure game Sea of Thieves का season 7 announce हो गया है Last season में Sea Fronts को reduce करने के बाद अब captaincy feature को भी लाया जा रहा है इस feature के under अब आप एक अपने खुद के ship पर पूरा control कर सकते हो जिसमें हमें cabin को customize और इसके बाद अपने ship का custom name देने का भी option है Ship और character customizations में भी additions किये जिनको storyline के बारे में नहीं पता उन्हें बता दू कि इस game में एक pirate का role play करते हैं आप और islands और open seas को explore करते हैं जिसमें हमें काफी बार enemies से भी fight करनी पड़ती है इस साल जुलाई में Sea of Thieves के नई season का release किया जाएगा Fallout 76, वितर्षजा का बनाए हुआ famous franchise का latest title अपने 13th major update, expeditions the pit के लिए ready हो रहा है इस update में हमें एक new city के edition देखने को मिलेगी जो है US का Pittsburgh, जो अपकलिप्स के बाद बस pit के नाम सी जाना चाहता है New location में players new challenges और mission से deal करेंगे जिसका story trailer event में release किया गया release date की बात करें तो इस साल सप्टेμबर में इसे available करा दिया जाएगा for players to download and enjoy वैसे story trailer में ये भी कहा गया है कि Fallout 76 के पास 12 million players है तो सच में काफी बड़ा player base है किसी भी game के लिए और ऐसे ही major official updates और expansions के कारण popularity बनी रहती है title की Wu Long Fallen Dynasty एक under development game है जिसे team ninja बना रही है और इसे ancient China के period में set किया गया है event में हमें एक cinematic trailer देखने को मिला जिसमें इसकी setting और studio का एक जलक देखने को मिलता है काफी mystical characters game में involved है including dragon like creatures as well description की मानने तो game action packed होने वाला है जिसमें sword fight और Chinese martial arts सक काफी जादा use होगा game को early 2030 में release करने का plan किया गया है Arkane Studios का Redfall एक unique first person shooter game है जिसमें हमारे target vampires होते event में reveal किये गई gameplay trailer में हमें single player और co-op दोनों का experiences देखने को मिलते हैं game में हमारे पास four playable collectors हैं जिनके पास अपने unique powers है vampires को हराने के लिए game का environment काफी horrific और graphic है और sound quality भी काफी suit करती है इसके theme को देखते हुए game में magical fantasies है जो की आगे showcases या फिर डिवील्स में देखने को मिल सकती है डिवील्स 2023 में plan की गई है for Xbox and PC Blizzard का develop किया हुआ franchise Diablo का new title Diablo 4G cinematic trailer और gameplay trailer का sneak peek मिला villains है और हमारे one of the playable characters के fight scenes and powers को showcase किया गया है monsters भी बहुत तरह के देखने को मिलते हैं और उनके abilities भी game में जैसे जैसे हम progress करेंगे और powerful monsters का सामना होगा जिने हराने के बाद ही आगे progress कर सकेंगे इसकी release 2023 में plan की गई है for PC, Xbox and PlayStation तो कैस ये था हमारा rundown of 15 biggest announcements from Xbox Bethesda showcase आपके इन games के लिए excited होई जरूर बताना comment section में वीडियो पसंद आई है तो like का button दबादो और साथ ही अपने दूसरे साथ भी share कर दो ताकि उन्हें भी दो गई बन देखने की जगा बैसे बंतर announcements मिल जाए बागी सब्सक्राइब भी कर दो जानल को ताकि आपको ऐसी मिलतर है high quality gaming content on games gossip मिलता हूँ आप से एक लिए वीडियो में तब तक के लिए टाड़ा बाई बाई